इसको अब पाकिस्तानी रुपीस में कन्वर्ट करके देखता हूँ तो ये देखें 83 लाख रुपीस बनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। देखिए भाई, मैं बात नहीं करता पेमेंट प्रूफ के बगैर, ताकि आप लोगों को यकीन आ सके वाकई इस चीज़ में स्कोप है। मैं जस्ट आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, बल्कि मैं आप लोगों को वाकई कुछ सिखाना चाहता हूँ। और जिस तरह से मैंने आपको पेमेंट प्रूफ दिखाया, यहाँ पर कितने लोग कितने डॉलर्स अर्न कर चुके हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले दिखाया इन भाई ने कितने लैक्स रुपीज जस्ट इस सिंपल से वर्क से बना लिए हैं। और ये काम आप भी कर सकते हैं, इवन कि आपके पास तालीम नहीं है, आपकी एजुकेशन मैट्रिक है या फिर मैट्रिक से कम है, सब कुछ ड्रैग एंड ड्रॉप और कॉपी पेस्ट से होने वाला है। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि यार ये कैसे हो सकता है, आज का इतना एडवांस दौर है और ये सब कॉपी पेस्ट से वर्क कैसे हो सकता है। तो भाई ये ऐसे हो सकता है क्योंकि आपको भी नहीं पता था ये वर्क हो रहा है। जब आपको नहीं पता तो आप जैसे ऐसे कितने लोग होंगे जिनको पता ही नहीं है कि यार ये काम इतनी आसानी से हो सकता है, जो कि मैं आपको अभी सिखाने वाला हूँ। जस्ट सिंपल से आपने free of cost tool Google के टूल को यूज़ करना है और उससे आप ये फॉर्म वगैरह क्रिएट कर सकते हो और महीने के लाखों रुपीज़ अर्न कर सकते हो। अगर आप लोगों को और प्रूफ देखना है कि मैं ये काम कर रहा हूँ या नहीं कर रहा, तो आपको वीडियो मिल जाएगी मेरे चैनल पर। मैंने यहाँ पर इतनी सारी वीडियोस बनाई हुई हैं आपके सामने कि मैंने अपनी अर्निंग भी शो की है, ताकि आपको और मोटिवेशन मिल सके कि वाकई इससे अर्निंग हो रही है और मैं कर रहा हूँ तो आप भी कर सकते हैं। इवन आप स्टूडेंट हैं, हाउस वाइफ हैं या फिर आप अंडर 20 ईयर्स ओल्ड हैं, तब भी ये काम बहुत ईजिली कर सकते हैं। तो स्क्रीन की तरफ चलते हैं और ये काम कैसे होता है सारा सीखते हैं और कहाँ पर सेल करना है, कैसे सेल करना है, ये भी सीखते हैं। ओके, तो कंप्यूटर स्क्रीन पर आने के बाद यहाँ पे आप लोगों ने क्रोम को ओपन करना है और क्रोम ओपन करने के बाद ये जो आप लोगों को डॉट्स दिख रहे हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये जो 9 डॉट्स हैं आपने सिंपली इन पर करना है क्लिक, जो कि हैं गूगल ऐप्स, आपको नज़र आ रहा होगा। सिंपली आपने यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पे जो सबसे पहले आपने चीज़ को फाइंड करना है वो है फॉर्म्स। आपने सिंपली यहाँ पर फॉर्म्स पर क्लिक करना है, या फिर आपको अगर ये नहीं मिलता क्योंकि बहुत लोगों के पास ये ऑप्शन शो नहीं होता, तो सिंपली आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं Google Forms. इस तरह आप लिखेंगे तो भी आपके पास ये देखें फर्स्ट नंबर पर आ जाएगा। ये देखें यही वाला लोगो है, ये वाला, तो आपने सिंपली इसको ओपन कर लेना है, लेकिन हम यहाँ पर ऑलरेडी ओपन कर चुके हैं। अब आपके पास यहाँ पर देखें कॉन्टैक्ट फॉर्म है, RSVP है, पार्टी इनवाइट है या फिर टी शर्ट साइन अप है। अब बहुत सारे फॉर्म्स आपने ऐसे देखे होंगे जिसमें क्वेश्चंस शो होते हैं, मैं आपको यहाँ पर दिखा भी देता हूँ। यहाँ पर आप लोगों को इस तरह के बहुत सारे जो है वो फॉर्म्स शो होते होंगे, आपके पास भी आते होंगे कि सर्वे के लिए फॉर्म्स आते हैं। बहुत सारे लोग उस फॉर्म्स को क्रिएट करवाते हैं कि यार ये फॉर्म हमें बनवा दें, क्योंकि उनको खुद को ये फॉर्म डिज़ाइन करना नहीं आते। तो यहाँ पर वो आंसर देते हैं, आंसर देने के बाद सबमिट पर क्लिक करते हैं, अपना ईमेल वगैरह लिखते हैं और ये कंपनी के पास, जो कंपनी उसका सर्वे ले रही होती है, ये सब कुछ उसके पास ईजिली शो हो जाता है और वो डिटेक्ट कर सकती है कि किसने मीडियम पे सिलेक्ट किया है, किसको एक्सेस चाहिए, किसको लार्ज साइज चाहिए। तो इस तरह से वो डिटेक्ट कर सकते हैं और वो एक कलेक्शन डेटा निकाल सकते हैं। तो इसी तरह से हमने भी कुछ फॉर्म्स को डिज़ाइन करने हैं। अब कोई क्लाइंट कहता है मुझे फॉर्म चाहिए हेल्थ इंश्योरेंस सर्वे के लिए, तो यहाँ पर तो आपको हेल्थ इंश्योरेंस जैसा कुछ भी नजर नहीं आ रहा। आप यहाँ पर टेम्पलेट पर क्लिक करेंगे तो आपके पास और मजीद टेम्पलेट्स शो हो जाएंगे, इनको भी आप एडिट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अपना कस्टमाइजेबल फॉर्म बनाना चाहते हैं तो सिंपली आपने यहाँ पर ब्लैंक के बटन पर क्लिक करना है, जिस तरह से हम एक कस्टमाइजेबल फॉर्म बना रहे हैं। अब ये जो आपका फॉर्म लिखा हुआ है, अब ये देखें ये आपको थोड़ा बहुत गाइड कर रहा है, आपके पास इसी तरह से आएगा। Then ये रिस्पॉन्सेज और सेटिंग्स का क्या है ये भी मैं आपको बताऊंगा। अब जैसे कि हमें क्लाइंट ने कहा कि हेल्थ इंश्योरेंस सर्वे से रिलेटेड हम फॉर्म बनाने, देखें मैंने यहाँ पर एक हेडिंग दे दी। अब इस हेडिंग को मैं बोल्ड करना चाहता हूँ तो मैंने यहाँ से इसको सिंपली बोल्ड भी कर लिया। बोल्ड करने के बाद यहाँ पर ये देखें आपके पास और भी ऑप्शंस शो हो रहे हैं। अब देखें ये हेडिंग दे दी। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो कलर है ये भी चेंज हो जाए, तो सिंपली ये लिखा हुआ कस्टमाइज थीम पर मैं क्लिक करूंगा। अब यहाँ पर ये देखें ये इसकी राइटिंग वगैरह है, मैंने सिंपली यहाँ से सिलेक्ट किया। देखें मैं इसको सिलेक्ट करूंगा तो इसकी राइटिंग ये वाली चेंज हो चुकी है। और यहाँ पे कलर जैसे कि पर्पल है तो मैंने इसको सिंपली यहाँ से ब्लू किया तो ये ब्लू हो जाएगा। यहाँ से आप इसके कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। ये जो बैकग्राउंड है, ये जो पीछे बैकग्राउंड आ रहा है आप इसको भी चेंज कर सकते हैं। ये देखें ये वाइट हो गया, ये देखें ये ब्लू हो गया, तो आप इन सब को चेंज कर सकते हैं। अब एक और चीज़, हेडर में मुझे कोई इमेज लगानी है। फ़र्ज़ करें मैंने अपना कोई टेम्पलेट बनाया है कैनवा वगैरह से, तो यहाँ पर आपने आना है, चूज़ इमेज पर क्लिक करूँगा। यहाँ पे आपको बहुत सारी मिल भी जाएंगी, नहीं तो आप अपनी रैंडम यूज़ करना चाहते हैं तो आप यहाँ से अपलोड पर क्लिक करेंगे, ब्राउज पर क्लिक करेंगे, जो भी इमेज आपने यूज़ करनी है। फ़र्ज़ करें भाई मैं डाउनलोड में जाता हूँ, मुझे ये इमेज अच्छी लग रही है, मैंने यहाँ पर इसको सिंपली क्लिक किया तो ये देखें ये मेरी इमेज जो है वो मेरे फॉर्म में अपलोड हो जाएगी। ये सब चीज़ें मैं आपको इसलिए सिखा रहा हूँ ताकि आप कहीं भी स्टक ना हो। और अगर आपको ये वीडियो देखनी है तो मेरे चैनल पर अवेलेबल है, ये वीडियो भी बहुत अमेजिंग है। यहाँ पर मैंने इसको यहाँ से सिलेक्ट किया और मैं इसके डन पर क्लिक कर देता हूँ। ये देखें यहाँ पर मेरे पास इमेज भी शो हो गई है, मतलब आप कुछ भी कंपनी का लोगो, कंपनी का बैनर वगैरह भी यहाँ पर लगा सकते हैं। इसको मैंने रिमूव कर दिया, मैं कोई ऐसी रैंडम इमेज यहाँ से यूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पे आप लोगों को बहुत सारी इलस्ट्रेशंस भी मिल जाएंगी। ये देखें बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइंस यहाँ पर अवेलेबल है। मुझे ये बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, मैंने सिंपली यहाँ से इसको कर लिया इंसर्ट एंड that's it. ये डिज़ाइन मेरा यहाँ पर ऐड हो गया। और मज़े की बात यह कि जो थीम है ये भी इस कलर में मेरी हो चुकी है। आप यहाँ से इसको एडिट करना चाहें तो वो भी आप ईजिली कर सकते हैं। मुझे ये चीज़ अब परफेक्ट लग रही है। अब मैंने इतनी हेडिंग देख ली, यहाँ पर मैंने ये लिख लिया, सब कुछ मेरा परफेक्ट हो चुका है। अब मुझे इसमें क्वेश्चंस को ऐड करना है। क्वेश्चंस कहाँ से आएंगे? क्लाइंट ने तो मुझे जस्ट इतना कहा कि आप मुझे हेल्थ इंश्योरेंस से रिलेटेड एक सर्वे बना दें, उसने डिमांड नहीं की कि ये क्वेश्चंस होने चाहिए। तो उसके लिए सिंपल मेथड है, आपने जाना है चैट जीपीटी में, यहाँ पे आपने जस्ट इतना लिखना है health insurance survey questionnaires, just आपने इतना लिखा। अब ये देखें आपके सामने बहुत सारे क्वेश्चंस ये बना के दे देगा जो कि आप ईजिली यूज कर सकते हैं। अब इस चीज़ के आप एक्स्ट्रा भी चार्ज कर सकते हैं, क्योंकि आप देखें दूसरे सॉफ्टवेयर पर मूव हो रहे हैं, दूसरी वेबसाइट पर मूव हो रहे हैं। आपकी क्लाइंट से अगर डील हुई है, जस्ट आप फॉर्म क्रिएट करके देंगे, क्वेश्चन वो खुद देगा। अगर क्लाइंट कहता है नहीं क्वेश्चन भी आपने फाइंड करने तो आप यहाँ से कर सकते हैं और इसके $10-20 एक्स्ट्रा चार्ज कर सकते हैं। अब यहाँ पे आने के बाद सिंपली आपका काम है कॉपी पेस्ट का। आपने यहाँ से देखें what is your age, इस क्वेश्चन को कॉपी किया। अब ये देखें यहाँ पर लिखा हुआ अनटाइटल्ड क्वेश्चन, मैंने सिंपली यहाँ पर इसको दिया एंड 18 to 24, यहाँ से मैं इसको कॉपी करूँगा। ऑप्शन 1 में मैंने लिख दिया 18 to 24, फिर ये है 25 to 34, मैंने सिंपली यहाँ से इसको लिया। ऐड अदर पर क्लिक करेंगे, ये वाला ऑप्शन मैंने इसको यहाँ पर ऐड कर दिया। ये है 35 to 44, मैंने इसको यहाँ से कॉपी किया, ये देखें यहाँ भी ऐड हो चुका है। अब इनके आगे अगर आप इमेजेस लगाना चाहते हैं तो भी आप इनको लगा सकते हैं। ये देखें यहाँ पर आपको मैं कोई भी इमेज लगा के भी दिखा देता हूँ। ये चीज़ें आपके बहुत काम आ सकती हैं ताकि आप कहीं भी स्टक ना हो। ये देखें मैं इमेज लगाया तो ये देखें यहाँ पर इमेज भी आ चुकी है, तो मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ, जैसे मैं आपको सिंपल बताता हूँ। ये देखें ये हो गया। अब अगर आप इसको रिक्वायर्ड के बटन पर क्लिक कर देंगे तो क्या होगा कि भाई ये रिक्वायर्ड हो जाएगा क्वेश्चन, इसका आंसर देना लाजमी होगा जो भी इस चीज़ को पढ़ रहा है। यहाँ पर आपके पास मल्टीपल चॉइस का ऑप्शन है, यहाँ पे आपके पास चेक बॉक्सेस हैं। ये देखें यहाँ पर आप जो है वो 3-4 चेक बॉक्सेस ले सकते हैं। यहाँ पे आपके पास ड्रॉप डाउन का भी ऑप्शन है। बहुत सारे ऑप्शन हैं जो आपका क्लाइंट डिमांड करता है आप वो यहाँ पर लगा सकते हैं। मुझे ये मल्टीपल चॉइस अच्छा लग रहा है, मैंने यहाँ से मल्टीपल चॉइस को क्लिक कर लिया। अब ये देखें मेरा एक क्वेश्चन जो है वो बन के रेडी हो चुका है। अब इसी तरह से मुझे इस ऑप्शन को ऊपर करना है या ये वाला नीचे लाना चाहता हूँ तो मैं ये भी कर सकता हूँ। ये देखें ड्रैग एंड ड्रॉप वाला ऑप्शन है, यहाँ पर आप जो है इस चीज़ को भी एडजस्ट कर सकते हैं बहुत ईजिली। Then अब ये तो हो गया। अब दूसरा क्वेश्चन आप कहाँ से ऐड करेंगे? ये जो ऑप्शन 4 है, सॉरी मैं इसको डिलीट कर देता हूँ यहाँ से। अब मुझे दूसरा क्वेश्चन ऐड करना है। ये देखें ये तो मेरा हो चुका है, तो मैं यहाँ से सिंपली प्लस के आइकन पर क्लिक करूँगा तो ये देखें मेरे पास दूसरा क्वेश्चन आ गया। मैं दोबारा अपने चैट जीपीटी में जाऊँगा, मैं 3 क्वेश्चंस आपको ऐड करना बता रहा हूँ ताकि इसमें बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो जाएंगी। फिर आपके जितने क्लाइंट के क्वेश्चंस हों आप वो इनको ईजिली कर सकते हैं। ये देखें ये वाला है, मैंने इसको यहाँ से इस क्वेश्चन को ऐड कर लिया। ये है मेल then female, तो मैं यहाँ पर पहला ऑप्शन मेल रख लेता हूँ। Then मैं दोबारा ऐड ऑप्शन पर क्लिक करूंगा, ये फीमेल आ गया, ऑटोमेटिक आ रहा है। दोबारा मैं ऐड ऑप्शन पर क्लिक करूंगा, ये देखें प्रेफर not to से, ये AI detect कर रहा है, मैंने कुछ भी नहीं लिखा। ये चीज़ भी आप लोगों की यहाँ पर क्लियर हो चुकी होगी। Then ये भी मैं रिक्वायर्ड कर देता हूँ। Then मुझे दोबारा से क्वेश्चन ऐड करना है। अब एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ। ये देखें ये वाला क्वेश्चन मैंने किया कॉपी, सिंपली ये मैंने इसको यहाँ पर पेस्ट कर दिया। अब ये है लेस देन $25,000, तो मैंने इसको यहाँ पर रख लिया। मुझे ये वाला भी ऑप्शन कॉपी करना है, इसको भी मैंने यहाँ से रख के इसको भी मैंने यहाँ पर रख दिया। सिंपली मैं दो ऑप्शन रख रहा हूँ कुछ समझाने के लिए। अब देखें ये चीज़ तो हो गया। अब इसी क्वेश्चन को मैं कॉपी करना चाहता हूँ, सिंपली मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो ये देखें मेरे पास एक एरा एक एरा, ये दो क्वेश्चंस मेरे बन चुके हैं। तो इस तरह से आप जो है आपकी ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। तीन मैंने डिटेल में आपको बता दी। अब ये जो डिस्क्रिप्शन है, इस डिस्क्रिप्शन को अगर आप लिखना चाहते हैं तो यहाँ भी आप जो है वो कर सकते हैं। मैंने सिंपली यहाँ से कॉपी किया, या फिर आप जो है इसके रैंडमली डिस्क्रिप्शन लिखवा भी सकते हैं चैट जीपीटी से। ये डिस्क्रिप्शन आ गई। अब ये वाला फॉर्म जो है मेरा बन के रेडी हो गया। आगे मैं बताता हूँ आपने इसको सेल कैसे करना है और ये रिस्पॉन्सेस वगैरह का क्या सीन है। अब क्लाइंट को कैसे डिलीवर करना है, ये बहुत बड़ा रोल है। उसके लिए देखिए फॉर्म बनाया आपने अपने जीमेल एड्रेस पर, ये आपका ईमेल है, क्लाइंट ने आपको नहीं दिया। यहाँ पर आपने फॉर्म क्रिएट किया, अब मुझे ये क्लाइंट को भेजना है कि वो एडिट भी कर सके और इसके रिस्पॉन्सेस वगैरह को डिटेक्ट भी कर सके। सिंपली आपने यहाँ पर सेंड के बटन पर करना है क्लिक और ये लिखा हुआ है send via email, send via link, या फिर आप इसका एम्बेडेड कोड भी दे सकते हैं जो कि अपनी ये वेबसाइट में भी ऐड कर सकता है। तो मैं यहाँ पर ईमेल पर करता हूँ क्लिक टू, मतलब किसको भेजना है, तो आप ये क्लाइंट का ईमेल डाल देंगे।
एक और चीज़ ये लिखा हुआ ऐड एडिटर, सिंपली मैंने इसको यहाँ से ऐड एडिटर पर क्लिक किया। अब यहाँ पर मैं वो ईमेल एड्रेस डालूंगा जिसको मुझे इसकी कंप्लीट एक्सेस देनी है। तो यहाँ पर ये रिस्ट्रिक्टेड है, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं एनीवन विद लिंक, अगर आपने किसी को भी दे सकना है लिंक, तो अगर आप किसी प्रेफर बंदे के लिए बना रहे हैं तो आप यहाँ पर ये लिखेंगे और कॉपी करेंगे। जैसे ही वो इसको ओपन करेगा तो आप यहाँ से ऑथेंटिकेशन देंगे तो वो इस फॉर्म को एक्सेस कर सकता है। जस्ट आपने यहाँ पर उसका ईमेल एड्रेस डालना है, सिंपली ये करना है। अब देखिए मैं आपको करके भी दिखाता हूँ। जैसे कि ये फॉर्म मेरा रेडी हो गया, मैंने सिंपली यहाँ से सेंड के बटन पर क्लिक किया। ये लिखा हुआ do not collect email addresses. यहाँ पर आपने वेरीफाइड अगर क्लिक करेंगे तो वेरीफाई ईमेल एड्रेस कलेक्ट होंगे। यहाँ पर देखें अगर आप don't collect पर क्लिक करेंगे तो वो कलेक्ट नहीं होंगे। तो मैं कहता हूँ कि भाई यहाँ पर आप जो है वो कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ लिंक पर क्लिक करूँगा और ये देखें एक और चीज़, ये लिंक आपको बड़ा लग रहा है, आपने सिंपली यहाँ से शॉर्ट एंड URL पर क्लिक करना है। तो ये देखें आपके पास शॉर्ट URL आ गया। सिंपली यहाँ से आपने इसको कर लेना है कॉपी। ये सर्वे वगैरह के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। यहाँ पर आने के बाद मैं किसी नेक्स्ट ब्राउजर में चलता हूँ। जैसे क्या देखें मैं इस ब्राउजर में आया, सिंपली मैंने यहाँ पर लिंक कॉपी किया। अगर आपने ये लिंक किसी को भेजना है, सर्वे लेना, तो यहाँ पर आप इसको क्लिक करेंगे तो ये देखें यहाँ पर ईमेल एड्रेस भी आ गया किसी भाई का और ये जो है सारा आ गया। अब ये लिखा हुआ है not shared, मतलब ईमेल एड्रेस शेयर नहीं हो रहा। अगर मैं वहाँ पर वेरीफाइड कर लेता तो यहाँ पर ईमेल एड्रेस शो होता। ओके, अब ये लिखा हुआ what is your age, ये वही क्वेश्चन है जो कि हमने ऐड किया था। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसको सेलेक्ट किया, यहाँ पर मैं इसको मेल सेलेक्ट कर लेता हूँ और मैं इसको यहाँ पर लेस देन और then इसको मैं कर दूंगा सबमिट। अब ये देखिए मेरा एक फॉर्म सबमिट हुआ। दोबारा से मेरा लिंक जो कॉपी है मैं इसको दोबारा दूसरे ब्राउजर में खोलता हूँ। अब ये देखें मैंने इसको इस ब्राउजर में खोला, वहाँ हमने मेल सेलेक्ट किया था, अब यहाँ हम फीमेल सेलेक्ट करेंगे, उसकी कुछ वजह है। यहाँ पर मैंने इस ऑप्शन को सिलेक्ट, बल्कि मैं इस लास्ट वाले को कर लेता हूँ, इसको मैंने फीमेल सेलेक्ट किया और इसको मैं ऑप्शन 2 सबमिट के बटन पर कर दूंगा क्लिक। जैसे मैंने सबमिट के बटन पर क्लिक किया, अब मैंने जो फॉर्म क्रिएट किया था मैं यहाँ आता हूँ। ये देखें मैंने दो फॉर्म फिल किए हैं तो यहाँ पर मेरे पास 2 रिस्पॉन्सेज आ गए। सिंपली मैंने देखें रिस्पॉन्स पर क्लिक किया, अब मुझे यहाँ पर बता रहा है ये समरी आ गई है, किस किस ने मेरा फॉर्म फिल किया और किसने क्या आंसर दिया। देखें हमने दो आंसर दिए, एक में हमने 1824 वाला सेलेक्ट किया, एक में हमने लास्ट वाला सेलेक्ट किया। तो येलो वाला जो है वो लास्ट है और ब्लू वाला जो है वो फर्स्ट वाला आंसर था, मतलब कि दो आंसर इसने यूज़ किए। ये देखें एक हमने मेल सेलेक्ट किया था, एक फीमेल, तो ये बता रहा 50% लोगों ने मेल सेलेक्ट किया, 50% ने फीमेल, दो का 50% यही होगा। Then यहाँ पर देखें इनमें भी हमने दो ऑप्शंस को यूज़ किया था। ये सारी चीज़ें हमारे मेरे पास आ चुकी हैं। यहाँ पर आप देखें क्वेश्चंस आप वन बाय वन चेक भी कर सकते हैं कि देखें इसके किसने क्या आंसर दिया, तो यहाँ भी आपको बता देगा। रिस्पॉन्स पर क्लिक करेंगे आपको बता देगा कि ये रिस्पॉन्स इसका क्या मिला है। ओके, सेटिंग्स के आइकन्स में जाएंगे, यहाँ पर आपके पास मेक this a quiz, तो आप इसको भी कर सकते हैं। बहुत सारी सेटिंग्स हैं, फिर आप इसको बाय डिफॉल्ट देख सकते हैं ताकि आपको और अंदाज़ा हो सके। आप खुद भी इसको प्ले करें, जिस चीज़ में स्टक हूँ आप मुझे कमेंट में लाजमी बताइएगा। ये सारा होने के बाद अब ये मेरा फॉर्म बन के रेडी हो गया है। यहाँ पर मैंने आपको रिस्पॉन्सेज वगैरह भी बता दिए, सेंड करना भी बता दिया कि आपने क्लाइंट को कैसे सेंड करना। अब इस बारे में चलते हैं कि हमने इसको सेल कहाँ पर करना है और हमें इसके कितने पैसे मिलेंगे। ठीक है, सिंपली मैं आ गया अपवर्क पर। अपवर्क पर आने के बाद ये टैलेंट है, मैंने सिंपली इसको यहाँ पर जॉब कर दिया। अब हमारा फॉर्म क्या था, Google Forms. मैंने यहाँ पर गूगल फॉर्म लिखा है, ये देखें यहाँ पर सजेस्टेड में आ गया कि ये सर्च हो रहा है। मैंने सिंपली यहाँ पर गूगल फॉर्म सेलेक्ट किया। अब ये देखें Copy paste to Word document, ये जॉब्स लोगों ने पोस्ट की हुई है। देखिए मैंने यहाँ पर जॉब सेलेक्ट किया था, ये देखें लिखा हुआ है 1300 जॉब्स फाउंड। क्या करें, ये देखें डेटा स्क्रैपिंग, गूगल शीट, यहाँ पर सारी जॉब्स आपको उसी टूल से रिलेटेड मिल सकती हैं। Then मैं अब आपको टैलेंट में भी दिखा देता हूँ। अभी तक मैंने जो है वो जॉब सर्च किया था, अब मैंने टैलेंट सर्च किया तो ये देखें $30 पर आवर चार्ज करेंगे, जिसमें ये गूगल के सारे ऐप्स यूज़ कर सकती हैं, उसमें गूगल फॉर्म भी आता है। ये देखें इन्होंने भी लिखा हुआ है, ये देखें गूगल के ये भी गूगल शीट वगैरह ये भी यूज़ कर रहे हैं। और थोड़ा सा लास्ट में आएंगे मिर्जा एंड, ये देखें गूगल फॉर्म यूज़ कर रहे हैं और ये पाकिस्तान से ये $26 पर आवर चार्ज कर रहे हैं। मैंने आपको $10 बताया, लेकिन ये यहाँ पर $26 तक चार्ज कर रहे हैं। मैं इनको ओपन करके दिखाता हूँ क्या इन्होंने ऑर्डर्स खुद भी कंप्लीट किए हुए हैं या फिर मैं आपको जस्ट फेक बेस बता रहा हूँ। तो यहाँ देखें आपके पास 82% इनका जॉब सक्सेस रेट है और ये कितने टोटल आवर्स कर चुके हैं, ये कर चुके हैं 1100 आवर्स काम। अब ये एक घंटे के चार्ज कर रहे हैं $26। सिंपली मैं यहाँ कैलकुलेटर में आया, अब ये देखें ये $26 एक आवर के चार्ज कर रहे हैं। मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा, इन्होंने कितने ऑर्डर कंप्लीट किए हैं 1118, 1118, सिंपली इतने मैं इनको यहाँ से इक्वल करता हूँ। तो ये देखें $29,000 अर्न कर चुके हैं गूगल ऐप्स का यूज़ करके, जिसमें गूगल फॉर्म भी आता है जैसे कि मैंने आपको बताया। और मैं इसको अब पाकिस्तानी रुपीस में कन्वर्ट करके देखता हूँ तो ये देखें 83 लाख रुपीस बनते हैं। यार ये फेक नहीं है, आप ये चीज़ खुद भी यहाँ पर आके सर्च कर सकते हैं, आपको यहाँ पर रिव्यूज़ भी मिल जाएंगे, हर चीज़ आपको डिटेल में मिलेगी। मैं कोई आप लोगों से मजाक नहीं कर रहा, सब कुछ यहाँ पे आपके सामने लाइव प्रूफ मौजूद है। आप खुद आए यहाँ पर इस चीज़ पर रिसर्च करें कि ये वाकई वर्क हो भी रहा है या नहीं। एक वेबसाइट हो गई, अब हम चलते हैं दूसरी वेबसाइट पर जिसका नाम है फाइवर। यहाँ भी मैं आपको पेमेंट प्रूफ दिखा देता हूँ। यहाँ भी मैंने सर्च किया गूगल फॉर्म्स, देखें सिंपली आपके सामने सर्च किया। 1200 लोग ऐसे हैं जो कि इस चीज़ को सेल कर रहे हैं और वो इसके कितने चार्ज कर रहे हैं, 1500, 4000। अब मैं इसको डॉलर में कन्वर्ट कर लेता हूँ ताकि आपको ईजिली से समझ आ सके। ये देखें यहाँ पर ये कितने चार्ज कर रहे हैं, $5, $50, $15, $10। क्या कर रहे हैं ये देखें, फॉर्म क्रिएट कर रहे हैं, सर्वे फॉर्म। आपके सामने मैंने आपको सर्वे फॉर्म क्रिएट करना बताया, अभी इसमें कोई झूठ वाली बात नहीं है, सब आपके सामने। ये लिखा हुआ है गूगल फॉर्म, ये लिखा हुआ है रिसर्च फॉर्म, ये देखें क्वेश्चनरीज जो कि मैंने अभी आपको बनाना सीखा, ये देखें फीडबैक फॉर्म, क्विज जो कि मैंने आपको ऑप्शन बताया, प्रोडक्ट ऑर्डर, जॉब टाइटल, हर चीज़ यहाँ पर ये देखें कर रहे हैं। और ये $10 में बना के दे रहे हैं, जिसमें ये जस्ट 10 क्वेश्चन ऐड करेंगे। मैंने आपको कितने क्वेश्चन दिखा दिए यहाँ पर चैट जीपीटी में आपके सामने। ये देखें कितने क्वेश्चन आपके पास आ गए। अब ये देखें आप चैट जीपीटी को कह भी सकते हैं कि प्लीज़ राइट मिनिमम 30 क्वेश्चनरीज, कोई मसला नहीं, स्पेलिंग वगैरह अगर आपको गलत लगती है तो कोई नहीं, ये चैट जीपीटी खुद कर लेगा। तो ये देखें ये 30 क्वेश्चनरीज आपको फाइंड करके दे देगा, जिस भी निश से रिलेटेड आप इसको कहेंगे। ये देखें ये राइट करता जाएगा, अब ये आपका टाइम बहुत लेगा, मेरा भी, तो इसको हम फिलहाल ऐसे ही चलने देते हैं। लेकिन ये सब काम बहुत ईजिली हो सकता है। अब ये सब आपके सामने है, आप भी यहाँ पर आके वर्क कर सकते हैं गूगल शीट पर, गूगल डॉक्स पर। ये सारी चीज़ें मैंने आपको सिखाई हुई भी हैं। और ये देखें ये हैं भी पाकिस्तान से, इंडिया वाले सेलर भी यहाँ पर वर्क कर रहे हैं, बांग्लादेश वाले भी वर्क करें और ये देखें सब कुछ आपको उसी तरह से डिलीवर करेंगे। अब ये विदाउट एनी स्किल, जिसके पास कोई स्किल नहीं है वो भी बंदा ये काम बहुत आसानी से कर सकता है। कितनी सारी गिग्स हैं जो कि आपको यहाँ पर नजर आ रही होंगी। तो यार मुझे उम्मीद है ये वीडियो भी आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन भी लाजमी प्रेस कर दिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।